Hello everyone, welcome to special study. दोस्तों, आज के स्पेशल वीडियो में हम केमिस्ट्री के इम्पोर्टेंट टॉपिक जो रहेगा एसिड बेस एवं साल्ट। तो दोस्तों, आप जानते हो कि एग्ज़ाम में अम्ल एवं क्षार से संबंधित क्वेश्चन हमेशा बनते हैं, इसीलिए इस टॉपिक से जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं आपकी एग्ज़ाम में, सभी को इस वीडियो में कवर करेंगे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके आने वाली एग्ज़ाम के लिए, ठीक है। लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, अम्ल वह पदार्थ है जो क्या करता है? तो अम्ल वह पदार्थ है जो प्रोटॉन देता है, याद रखिएगा, इसको पूछा जाता है ये बार बार, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भस्म वह पदार्थ है, मतलब कि क्षार वह पदार्थ है जो क्या करता है? तो जो प्रोटॉन ग्रहण करता है। जो अम्ल होता है वो प्रोटॉन देता है और जो क्षार होता है वो प्रोटॉन ग्रहण करता है, तो इसको भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, अम्ल एवं भस्मों की अभिक्रिया के फलस्वरूप बने पदार्थ को क्या कहते हैं? तो अम्ल एवं क्षार की अभिक्रिया के फलस्वरूप जो पदार्थ बनता है उसको हम लवण बोलते हैं, ठीक है, याद रखिएगा इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, उदासीनीकरण क्रिया में बनता है। तो उदासीनी क्रिया में क्या बनता है? लवण एवं जल, याद रखिएगा इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अम्ल एवं भस्म के परीक्षण के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो अम्ल एवं भस्म के परीक्षण के लिए हम लिटमस पत्र का यूज़ करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, नीले लिटमस को लाल कर देता है। तो नीले लिटमस पत्र को लाल कौन कर देता है? काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है, तो अम्ल याद रखिएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है। तो लाल लिटमस पत्र को नीला कौन करता है? तो याद रखिएगा क्षार, जिसको कि भस्म भी बोलते हैं। अगर नीले लिटमस को लाल कर रहा है तो वो अम्ल होगा और लाल लिटमस को नीला कर रहा है तो वो क्षार कहलाएगा, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, जल में घुलनशील क्षार को क्या कहते हैं? तो जल में जो घुलनशील क्षार है उसको हम बोलते हैं क्या? क्षार, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो क्षार में साबुन जैसी चिकनाहट होती है, सही है यहाँ पर। क्षार लाल लिटमस को नीला कर देता है, ये भी यहाँ पर सही हो जाएगा। सभी क्षार भस्म होते हैं किंतु सभी भस्म क्षार नहीं होते, तो ये भी यहाँ पर सही है। मतलब कि उपयुक्त सभी इस क्वेश्चन का सही आंसर सही आंसर होगा, ठीक है।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टेन है हमारा, सभी अम्ल जल में घुसकर प्रदान करते हैं। तो सभी अम्ल जल में घुलकर क्या प्रदान करते हैं? तो H प्लस आयन देते हैं दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा इसको भी। अगला क्वेश्चन है, भस्मों का स्वाद होता है। तो भस्मों का जो स्वाद होता है वो होता है खारा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भस्मों के जलीय घोल में कौन सा आयन होता है? तो भस्मों के जलीय घोल में जो आयन होता है वो होता है ओ एच माइनस आयन, ठीक है, O H minus ion. Next question है, सभी लवण होते हैं। तो सभी लवण क्या होता है? विद्युत अपघट्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टीन नंबर क्वेश्चन, पीएच मान का निर्धारण किसने किया था? तो पीएच मान का निर्धारण किया था सोरेनसन ने, याद रखिएगा इसको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शुद्ध जल में हाइड्रोजन आयन सांद्रण का मान होता है। तो शुद्ध जल में हाइड्रोजन आयन सांद्रण का जो मान होता है वो कितना होता है? Ten to the power minus seven, ठीक है। Next question sixteen number question है, अम्लीय घोल का पीएच मान होता है। तो अम्लीय घोल का जो पीएच मान होता है वो होता है सात से कम, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्षारीय घोल का पीएच मान कितना होता है? तो क्षारीय घोल का जो पीएच मान होता है दोस्तों वो सात से अधिक होता है और ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है, आईएमपी है, लिखा लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उदासीन घोल का मान होता है। तो उदासीन घोल का जो पीएच पीएच मान होता है वो कितना होता है? सात। पूछा गया क्वेश्चन है ये भी, याद रखिएगा इसको। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सभी अम्ल धातुओं से प्रतिक्रिया प्रतिक्रिया कर कौन सी गैस निकालते हैं? तो सभी अम्ल धातुओं से प्रतिक्रिया कर हाइड्रोजन गैस निकालते हैं, याद रखिएगा इसको भी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त का पीएच मान होता है। तो रक्त का पीएच मान कितना होता है? Seven point four. अगला क्वेश्चन है, दूध का पीएच मान होता है। तो दूध का पीएच मान कितना होता है? Six point six. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, जिसको कि एच सी एल भी बोलते हैं, तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एसिटिक अम्ल से अधिक शक्तिशाली है, किस कारण से?
तो यह H प्लस आयन उत्पन्न करने हेतु संपूर्ण आयनित हो जाता है। यह इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, याद रखिएगा, पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है ना। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 23 नंबर क्वेश्चन है हमारा, जो लवण अम्लीय हाइड्रोजन परमाणु या हाइड्रोक्सिल आयन से मुक्त रहते हैं क्या कहलाते हैं? तो सामान्य लवण कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सामान्य लवण नहीं है? तो कौन सा सामान्य लवण नहीं है? तो याद रखिएगा N A H S O four इसका सही आंसर होगा, जो कि नॉर्मल साल्ट नहीं है। अगला क्वेश्चन है, जटिल लवण का उदाहरण है। तो जटिल लवण का उदाहरण क्या हो जाएगा? इनमें से सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 26 नंबर क्वेश्चन, मोहर लवण है। तो मोहर लवण क्या हो जाएगा यहाँ पर? द्विक लवण, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन 27 नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको सही मिलान करना है दोस्तों। तो सामान्य लवण किसको बोलेंगे? बेरियम क्लोराइड को। अम्लीय लवण किसको बोलेंगे? तो सोडियम बाइकार्बोनेट को। क्षारीय लवण की बात करें तो किसको बोलेंगे? फेरिक ऑक्साइड को। और द्विक लवण बोलेंगे फिटकरी को। तो याद रखिएगा जो ऑप्शन नंबर बी दिया है यहाँ पर, इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद है समझ में आया होगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 28 नंबर क्वेश्चन है, जल में सामान्यतः लवण के घोल में होते हैं। तो जल में सामान्य लवण के घोल में होते हैं तो क्या होता है दोस्तों? सोडियम के धनात्मक आयन, क्लोरीन के ऋणात्मक आयन। याद रखिएगा ये पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 29 नंबर क्वेश्चन, हाइड्रोजन सभी अम्लों का एक आवश्यक अवयव है, यह सर्वप्रथम किसने कहा था? तो हाइड्रोजन सभी अम्लों का एक आवश्यक अवयव है, यह बोला गया था डेवी के द्वारा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, लवण जो जल का अवशोषण करता है क्या कहलाता है? तो ऐसा लवण जो जल का अवशोषण करता है वह कहलाता है हाइग्रोस्कोपिक लवण, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है 31 नंबर क्वेश्चन, ताजे दूध का पीएच 6 है, यह खट्टा हो जाता है तो पीएच मान क्या होगा? तो पीएच मान जो होगा दोस्तों वो 6 से कम हो जाएगा अगर अम्लीय होगा तो, ठीक है ना। और अगर क्षारीय होता तो 6 से ज़्यादा हो जाता। 32 नंबर क्वेश्चन है, पीएच मूल्यांक दर्शाता है। तो पीएच मूल्यांक क्या दर्शाता है? किसी घोल के अम्लीय या क्षारीय होने का मूल्यांक।
याद रखिएगा, काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है ये, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है, अमोनियम क्लोराइड का जलीय विलयन होता है। तो अमोनियम क्लोराइड का जलीय विलयन कितना होता है? क्षारीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एच टू ओ मतलब कि जल और जलीय एन ए ओ एच से भरी परिकनलियों के विलयनों में विभेद किया जा सकता है। तो किसके द्वारा विभेद किया जा सकता है? लाल लिटमस द्वारा। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अम्लीय लवण है? तो निम्नलिखित में से कौन अम्लीय लवण है? एच टू सी ओ थ्री इसका सही आंसर होगा option number D. Thirty six number question है, निम्नलिखित में से किस लवण का जलीय विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है? तो कौन आ, कौन सा लवण है जो जलीय विलयन को लाल लिटमस को नीला कर देता है? तो इसका सही आंसर होगा N A two C O three, जिसको कि सोडियम कार्बोनेट भी बोलते हैं हम, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन, जलीय विलयन की अम्लता के परीक्षण के लिए कौन सा उपकरण प्रयुक्त किया जाता है? तो जलीय विलयन की अम्लता के परीक्षण के लिए जो उपकरण यूज़ किया जाता है वो है पीएच मीटर। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक लुईस अम्ल नहीं है? तो कौन सा यौगिक लुईस अम्ल नहीं हो जाएगा यहाँ पर? तो बी एफ थ्री इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, याद रखिएगा इसको भी। और अगला क्वेश्चन है इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, शुद्ध जल का पीएच मान होता है। तो शुद्ध जल का जो पीएच मान होता है वो होता है सात, ठीक है। तो उम्मीद है कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ठीक है। साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा दोस्तों, ठीक है। और आपको बता दूं कि मैंने Indian geography, polity, economics, science को कंप्लीट टॉपिक वाइज एमसीक्यू के रूप में कवर किया है। अगर उन वीडियोस को आप देखना चाहते हो तो ऊपर दिए गए आई लिंक पर जाकर उन वीडियोस को जरूर देखिएगा, या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको लिंक मिल जाएगी, वहाँ से भी जाके आप जरूर देखिएगा। काफ़ी फ़ायदा होने वाला है आपको, क्योंकि आप एमसीक्यू के प्रैक्टिस जितना करोगे उतना ही आपका जीके स्ट्रॉन्ग होगा। तो उम्मीद यही करूँगा कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करोगे और पुराने वीडियोस को ज़रूर देखोगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, ऑल द बेस्ट.